Hello traders and investors, welcome back to Stocklance. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं H L E Glascoat share की। तो ये शेयर अपने रिसेंट हाई से काफ़ी नीचे ट्रेड कर रहा है, यानी कि आप कह लीजिए, मैं मेजर करके आपको दिखाता हूँ, छप्पन टू सत्तावन परसेंट की गिरावट पर बैठा हुआ है। तो ये शेयर का गिरने का मेजर कारण क्या है, मैं इसकी चर्चा भी करूंगा थोड़ी देर में। और अगर आप ऊपर के लेवल पर फंस रखे हैं, क्योंकि ये बहुत ही शार्प फॉल किया है और यहाँ पर मौका ही नहीं मिला है या तो ट्रेडर्स को निकलने का या आप कह लीजिए इन्वेस्टर्स के निकलने का। ना ट्रेडर्स निकल पाया यहाँ से, ना इन्वेस्टर्स निकल पाया। तो इन्वेस्टर तो खैर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करें, और ट्रेडर्स का क्या हुआ कि स्टॉप लॉस उनने हिट नहीं कराया होगा, तो इस चक्कर से वो फंस गए। सो, आज हम इस वीडियो में बेसिकली यही जानेंगे कि अगर आप ऊपर के लेवल पर फंस रखे हैं इस शेयर पर, हालांकि शेयर बहुत बढ़िया है, मैं उसकी भी चर्चा आपको बाद में बताता हूँ। अगर आप ऊपर के लेवल पर फंस रखे हैं तो आपको कहाँ पर एवरेजिंग करना चाहिए, कहाँ पर आप फ्रेश बाई कर सकते हैं। अगर आपको फ्रेश बाई करनी है या आपको इन्वेस्टमेंट के लिए ले रखना है शेयर, तो आप फ्रेश बाई कहाँ पर कर सकते हैं, ये भी हम भी डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो शुरू होने से पहले बट आप लोग लाइक कर दीजिएगा, आप लोग लाइक कर देंगे तो मेरा मोटिवेशन और भी बढ़ जाता है। और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप पहली बार इसमें विजिट कर रहे हैं तो। सो बेसिकली अगर देखा जाए तो यहाँ पर एक सपोर्ट का जोन निकल के आता है, जो कि बहुत ही मतलब आप कह लीजिए क्रूशियल जोन निकल के आएगा। एग्जैक्ट ये है। अगर मैं इसको थोड़ा नीचे भी एक्सटेंड कर देता हूँ तो आपको दिखेगा ये रेजिस्टेंस लिया, जब थोड़ा ब्रूटली अच्छा ऊपर गया, कंसोलिडेट किया, यहाँ से फिर सपोर्ट लिया ना जब, तो आप देख लीजिए अब ट्रेंड की जर्नी उसकी जारी ही है। और फिर ऊपर गया, वहाँ कंसोलिडेशन करके और थोड़ा अपना कंसोलिडेशन फेज में अपना चला गया था ये। क्या आप देख पा रहे हैं ये चीज़ को? तो एक ट्रायंगल पैटर्न आप कह लीजिए, उसका ब्रेकडाउन दिया था, मैं उसको भी अभी डिस्कस करता हूँ। सो I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। और बेसिकली अगर सेकेंडली देखा जाए कि गिर क्यों रहा है स्टॉक, तो यहाँ पर एक ये सपोर्ट था, ये सपोर्ट का टूटना होता है। मैंने पर्सनली यहाँ पर भी बाई कर रखा था, एग्जैक्ट इन लेवल पर बाई किया था मैंने, थोड़ा बहुत मूव उठाया और मैं आउट हो गया था। Approx ten to twelve percent मैंने रिटर्न्स बना लिए थे with in one week. So आपको भी अगर ऐसी ट्रेड लेनी है तो आप मेरी प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, तो मैं ऐसी रेगुलर वीडियो डालता रहता हूँ। अगर कोई ट्रेड अपॉर्चुनिटी मिलती है तो मैं भी वो भी शेयर कर देता हूँ। आपको दो रीज़न आपको पता चल गया, एक तो पहले ही सपोर्ट रीज़न है और दूसरा जो गिरने का कारण था, क्योंकि भाई ये गिर क्यों रहा है, एक तो मार्केट कंडीशंस भी हैं और दूसरा ये कारण निकल के आता है सपोर्ट का टूटना, ठीक है, सपोर्ट ब्रेक हो गया ये। तो आप कह लीजिए यही दो कारण हैं जिसकी वजह से ये गिरा और यहाँ पर आकर के ये रुक गया, कंसोलिडेट हो ज़रूर रहा है। क्लियर है।
सो, अब अपन ये डिस्कस करते हैं कि आपको कहाँ पर बाई करना चाहिए। हालांकि मैंने आपको एवरेजिंग के ये लेवल बता दिए, जैसे कि ये लेवल्स हैं, मैं आपको एक बार नोट डाउन करके भी दिखा देता हूँ। अगर आपको एवरेजिंग कर रखनी है, मैं फिर से कह रहा हूँ, अगर आपको एवरेजिंग करनी है तो आपको जो लेवल निकल के आते हैं वो बत्तीस सौ से लेकर के तीन हज़ार की रेंज होती है। इसी रेंज पर आपको एवरेजिंग करनी है, ये मेरी बात आप गौर करिएगा। और अगर आप ट्रेडिंग के लिए ले रखना चाहते हैं इसको, तो ट्रेडिंग या फ्रेश ट्रेड के लिए लेना चाहते हैं तो आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो आप मान के चलिए twenty nine hundred thirty rupees का होगा। ये मैंने लेवल्स निकाल रखे हैं, उन लेवल्स के अनुसार ही मैं बता रहा हूँ। ये आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। और आपको अगर ट्रेड लेनी हो थोड़ा थोड़ा एक्यूमुलेट करिएगा, क्योंकि ये शेयर ऐसा नहीं है कि परफेक्ट कैंडल बनाता है। देखिए आप, ये कोई ऐसा परफेक्शन नहीं है इस शेयर में, मैनिपुलेटिव भी हो सकता है ये शेयर। तो आप छोटी छोटी क्वांटिटी तीन हज़ार से लेकर के बत्तीस सौ तक की रेंज में आपको एक्यूमुलेट करनी है। क्लियर है? एक्यूमुलेट करने का मैं शब्द यूज़ कर रहा हूँ, आप एक बार में इसमें पैसा मत लगाइएगा, ये मेरी वार्निंग आप मान के चलिए। और आपका स्टॉप लॉस मैंने आपको बता ही दिया, उनतीस सौ तीस रुपये का आप स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। और हालांकि आपको घबराने की तो कोई बात है नहीं, देखिए फंडामेंटली बहुत ही अच्छा शेयर है ये, काफ़ी स्ट्रॉन्ग इसके नंबर्स आते हैं और ये शेयर अपनी इंडस्ट्री का आप कह लीजिए एक ग्रोइंग उभरता हुआ सितारा है। क्लियर है? तो फंडामेंटल बहुत ही अच्छे हैं इसके और स्ट्रॉन्ग शेयर है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्ड करना चाहते हैं तो इसको होल्ड कर सकते हैं। इसमें कोई भी आपको जो है आप कह लीजिए ड्रॉबैक या कोई भी लूप होल नहीं है इसमें, जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स इसमें परेशान हुए। बहुत ही फंडामेंटल्स अच्छा शेयर है ये। काफ़ी मैं मैं खुद भी अपने पोर्टफोलियो में इसको गिवन हुए लेवल्स पर ऐड करूंगा, जिस लेवल्स मैंने आपको बता रखा है। सो I hope आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। और अगर आपका कोई और डाउट हो गया हो या रह गया हो जो मैं नहीं बता पाया हूँ तो आप मुझको नीचे कमेंट सेक्शन पर बताइएगा। और अगर हाँ ट्रेडिंग लेनी है, अगर आपको एक ट्रेड लेना है जो आप कहते हैं ब्रेकआउट ट्रेड दिलवा दीजिए सर, तो ब्रेकआउट ट्रेड मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि जैसे ही इस लेवल को तोड़ता है तो आपको एक ब्रेकआउट ट्रेड मिल जाएगी यहाँ पर। क्लियर है? आपको मैं दिखा भी देता हूँ एक बार। अगर यहाँ पर मान लीजिए कंसोलिडेट किया, यहाँ थोड़ा बहुत सपोर्ट लेकर के एक बढ़िया सी डोजी बनाई, तो यहाँ पर आप थोड़ा सा क्वान्टिटी ऐड कर लीजिएगा और ऊपर जाता है और यहाँ पर एक अच्छी बुलिश कैंडल बनाता है। ये ग्रीन कैंडल रहेगी पूरी, और जो स्टॉप स्टॉप लॉस होगा आपका ये होगा अगर आप ब्रेकआउट ट्रेड लेना चाहते हैं तो। और आपकी एंट्री जो होगी यही होगी, जो मैंने एरो बना रखा है इस कैंडल का हाई, ये एंट्री होगी और आपके टारगेट्स निकल आते हैं यहाँ पर। क्लियर है? ये टारगेट आपके निकल के आते हैं, यानी कि आप कह लीजिए अड़तीस सौ से लेकर के चार हज़ार की रेंज आराम से आप पा सकते हैं इसमें। So that's all from today side. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, लाइक करिएगा तो मेरा मोटिवेशन और भी बढ़ता है। दैट्स